नमस्कार दोस्तों, मैं आयुष आपका electrical dost में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको conductor, insulator और semiconductor इनके आपस में डिफरेंस और इनके इनकी डेफिनेशन और ये कहाँ कहाँ पे यूज होते हैं एप्लीकेशन, तो इन सब के बारे में समझा दूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं कंडक्टर। दोस्तों कंडक्टर को हम हिंदी में कहते हैं सुचालक। दोस्तों सुचालक का मतलब चालक मतलब चलवा, चलाने वाला, ठीक है, जैसे कोई चीज़ है उसको चलाने वाला, सुचालक का मतलब बिल्कुल सही तरीके से चलाने वाला। तो दोस्तों कंडक्टर का मतलब है कोई जो इलेक्ट्रिसिटी का जो फ्लो है, इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो वो इजी वे में यानी आराम से इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो हो जाए, तो वो है सुचालक, ठीक है। जैसे इसके एग्जाम्पल जैसे बता रहा हूँ मैं, एग्जाम्पल में आते हैं इसके कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, एल्यूमिनियम है, और इसके जो अच्छे जो सुचालक सिल्वर है और गोल्ड है, ठीक है। तो ये हो गए कंडक्टर के एग्जाम्पल, ठीक है। आपको पता है कंडक्टर का हम यूज कहाँ करते हैं, वायर्स में यूज करते हैं कंडक्टर का। हमारे जो इलेक्ट्रिक वायर्स होते हैं, केबल्स होती है, उसमें हम कंडक्टर का यूज करते हैं। अब आगे लेते हैं दोस्तों insulator. insulator, insulator का मतलब है कुचालक, कुचालक, ठीक है। तो insulator का मतलब कुचालक है। तो कुचालक का मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी को, इसका मतलब है इलेक्ट्रिसिटी को जो अच्छी तरीके से प्रवाह होने दे, फ्लो होने दे, और जो insulator का मतलब है जो इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो ना होने दे, ठीक है। तो इसके कहाँ का यूज होता है एग्जाम्पल, वो पहले एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका। एग्जाम्पल में आएंगे दोस्तों इसमें, जैसे वुड हो गया, लकड़ी, और प्लास्टिक हो गए, रबर हो गया। तो दोस्तों ये जितने मटेरियल है ये सारे हमारे insulator में आते हैं, कुचालक में आते हैं। और दोस्तों इसका यूज कहाँ होता है, यूज ऑफ insulator. तो दोस्तों इसका यूज होता है हमारे प्रोटेक्शन में। प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन में कैसे होता है दोस्तों, प्रोटेक्शन में होता है हमारे, जैसे हमारी जो केबल है, केबल है हमारी, तो केबल के अंदर से हमारे जो एक वायर है, एक वायर ले लेते हैं, तो वायर ये निकल रहा है, तो इसके ऊपर एक कोटिंग हो रही है, पूरी पे कोटिंग हो रही है, तो कोटिंग जो हो रही है वो insulator है, क्योंकि वो इलेक्ट्रिसिटी को इधर से इधर फ्लो नहीं होने देगा, तो ये कोटिंग हमारी insulator है। अब एक बचा और semiconductor, semi conductor, semiconductor का मतलब होता है अर्धचालक, अर्धचालक। semiconductor का मतलब यह है, ये एक स्विचिंग की तरह काम करता है, स्विच होता है हमारा, स्विच की तरह काम करता है। मतलब जैसे यानी ये कुछ समय के लिए जब हम इसको स्विचिंग के लिए यूज में लेते हैं, जैसे हम ऑन ऑफ करते हैं ना, ऑन ऑफ करते हैं, वैसे ही semiconductor ऑन ऑफ के लिए यूज में पर्पस में लिया जाता है। तो दोस्तों क्या होता है, ये ऑन ऑफ कैसे होता है, ये टेम्परेचर पर वर्क करता है। जैसे ये एक हमारा टेम्परेचर पर कैसे वर्क करता है, जैसे ये स्विच है, ठीक है, तो अभी जैसे ये टेम्परेचर अगर नॉर्मल है, टेम्परेचर नॉर्मल है, तो ये हमारे इसमें से एक insulator की तरह काम करेगा। insulator की मतलब ये यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी को इधर फ्लो नहीं होने देगा। और जैसे ही अगर इसमें टेम्परेचर बढ़ जाएगा, टेम्परेचर हाई हो जाएगा, तो ये एक कंडक्टर की तरह वर्क करेगा, ठीक है। अगर टेम्परेचर हाई हो जाएगा तो हमारा हाई टेम्परेचर, तो हमारा जो इलेक्ट्रिसिटी है वो ये एक ऑन ऑफ डिवाइस काम करेगा और ये ऑन हो जाएगा और यहाँ से हमारा इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होने लग जाएगी और जो हमें यहाँ मिल जाएगी, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार काम करता है हमारा ये semiconductor. इसके एग्जाम्पल हमारे इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में यूज में लिया जाता है इसको मोस्टली इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में। और इसके अलावा सेकंड हो गया रेक्टिफायर में, रेक्टिफायर सर्किट में। और थर्ड जो डीसी पावर सर्किट जो होते हैं उसके अंदर इसका यूज लिया जाता है। तो दोस्तों ये आपको उम्मीद है कि आपको semiconductor, insulator और कंडक्टर के बारे में जो भी प्रॉब्लम थी, जो भी डाउट थे वो सब क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपके मन में कोई डाउट है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर कोई कमी है तो वीडियो को डिसलाइक भी कीजिए और मुझे नीचे कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिकल की वीडियोस हिंदी में अपलोड करता रहता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए यही इतना ही, धन्यवाद।